Hey viewers, welcome back to your own channel target bullseye. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आज हम लोग जिस शेयर के बारे में बात करने वाले हैं वहाँ पे एनालिस्ट की राय देखते हैं तो 100% एनालिस्ट आपको इसमें बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं। साथ ही बात करते हैं इसके रिटर्न्स की, तो कंपनी को आए हुए, कंपनी को लॉन्च हुए काफ़ी टाइम नहीं हुआ है अभी मार्केट में, तो उसके हिसाब से अगर देखें वन ईयर के रिटर्न्स के ऊपर तो फिर भी आपको जो रिटर्न्स हैं वो अच्छे खासे नज़र आ रहे हैं, जैसे कि 43% के आसपास। सिक्स मंथ के भी नंबर्स जो हैं वो आपको अच्छे ही दिख रहे हैं, जैसे कि 47% है। वन वीक में आपको वैसा चलता हुआ शेयर नहीं दिखा है, बाकी वाई टी डी हो या वन मंथ या थ्री मंथ आपको नंबर्स बेहतरीन दिख रहे हैं। बाकी वीडियो में बने रहिए, आगे तक बात करेंगे कि कौन से टॉपिक या कौन से शेयर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही हम लोग देखेंगे कि उसके लेवल्स एंड टारगेट्स क्या निकल के आ रहे हैं और फंडामेंटल एंड टेक्निकल। बाकी वीडियो आपको आखिरी में अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर किए बिना बिल्कुल भी ना जाए, और चैनल पे आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। अब बात करते हैं वैल्यूएशन के ऊपर, तो आपको यहाँ पे ईपीएस जो है वो 14 के आसपास नज़र आ रहा है, एटलीस्ट 20 तो होना चाहिए। इंडस्ट्री पी की बात करें तो 50 है, बट स्टॉक पी is 140, क्योंकि ये शेयर अभी काफ़ी ओवर वैल्यूड प्राइस पे चल रहा है। बट बात करेंगे हम लोग जब चार्ट के ऊपर तब देखेंगे कि इस शेयर में हमें कहाँ पे अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है अपने लिए। डिलीवरेबल्स की बात करें तो 27% की डिलीवरी हुई थी आज के दिन इसमें। साथ ही बात करें अगर इसके सेल्स ग्रोथ परसेंटेज के ऊपर, तो सेल्स ग्रोथ परसेंटेज आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। फाइव इयर्स में 15% रहे हैं, थ्री इयर्स में 14 रहे हैं, और उसके बाद वन ईयर की बात करते हैं तो 21 टू 22% के आसपास रहे हैं। तो जो परसेंटेज है यहाँ पे आपको अच्छे नज़र आ रहे हैं। अब बात करते हैं अगर इसके प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज की, तो प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज भी काफ़ी अच्छे तरीके से आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे साल दर साल फाइव इयर्स में जहाँ पे 32% हुआ करता था, वहीं वन ईयर में आप देख सकते हैं बढ़ के हो गया है 71% के लगभग। आरओई की बात करें तो आरओई भी आपको वैसे ही बढ़ते हुए दिख रहा है यहाँ पे। अगर हम लोग पिछले पाँच साल से और एक साल में कंपेयर करें तो 34% से आपको 44% के आसपास की बढ़ोतरी नज़र आ रही है। बीच में आपको हल्का सा एक डिप नज़र आ रहा था जो कि 33% के आसपास का, और एटलीस्ट 15 टू 20% होना चाहिए आरओई, तो आपको यहाँ पे आरओई काफ़ी अबव 20% यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। आरओसीई की बात करें तो आरओसीई भी आपको सेम एज आरओई नज़र आएंगे कि आपको बीच में जो ये वन थ्री ईयर का टाइम ड्यूरेशन जो था वहाँ पे आपको डिप देखने को मिल रहा है, बट फाइव ईयर्स से कंपेयर करें अगर वन ईयर को तो आप देख सकते हैं 52% के साथ साथ ये अब आपको 52 या 53% से लेके आपको 62 और 63% के आसपास अब नज़र आ रहा है। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो company is debt free company, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। यस, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं IRCTC के ऊपर। IRCTC में काफ़ी लोगों ने मतलब इन्वेस्ट किया होगा, लोगों ने अच्छा नाम भी इसका सुना है। बाकी इसका जब आईपीओ आया था काफ़ी अच्छे प्राइस पे ये कंपनी जो है उसकी लिस्टिंग हुई थी। बात करें अगर कंपनी के डिटेल्स के ऊपर तो ये कंपनी जो है वो इंडिया की फोर्थ लार्जेस्ट रेलवे सिस्टम में से है।
US US Russia and China के बाद। बात करें तो 27 सितंबर 1999 में ये इनकॉर्पोरेट हुआ था। ये आप कह सकते हैं कि इंडियन रेलवेज़ का एक एक्सटेंडेड पार्ट है। इनके अगर सर्विसेज की बात करें, जो इनका बिजनेस है, तो आप बिजनेस में यहाँ पे देख सकते हैं कि इनके catering and hospitality, internet ticketing, travel and tourism और पैकेज ड्रिंकिंग वाटर, जो कि rail neer के नाम से जाना जाता है। आप जब ट्रैवल करते हैं ट्रेन में तो आपको इनके बॉटल्स, जो वाटर बॉटल्स होते हैं, वो आपको देखने को मिलते हैं। और काफ़ी सारे लोग तो ऑब्वियसली ट्रैवल जो लोगों ने किया होगा तो ऑब्वियसली बात है खुद से आपने टिकट बुक किया होगा। कुछ लोग इसमें आप होटल्स का भी ये लोग प्रोवाइड करते हैं, तो कुछ लोगों ने होटल्स भी बुक किया होगा। तो काफ़ी सारे इनके जो आप देख सकते हैं कि बिजनेस सेगमेंट काफ़ी वास्ट है। और आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप चाहें तो इसके वेबसाइट पे और अच्छे तरीके से जाके आप एक बार विजिट कर सकते हैं। अब अगर इसके फाइनेंशियल्स पे बात करें, अभी क्योंकि क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया नहीं है तो जो आपको 2021 का रिजल्ट है या नंबर्स हैं वो आपको यहाँ पे नज़र नहीं आ रहे हैं। फिर भी हम बात करेंगे यहाँ पे टीटीएम की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले तो हम लोग मार्च 2018 से लेके नंबर्स जो हैं अभी तक की उसके ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं। सेल्स के नंबर पहले डिस्कस करेंगे और यहाँ पे जितने नंबर्स हैं वो आपको करोड़ में नज़र आ रहे हैं। तो आपको जो नंबर्स दिख रहे हैं वो आपको वैसे तो बढ़ते हुए दिखे हैं इस तीन साल में, बाकी आप ये वाला नंबर्स देख सकते हैं, यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो भी है वो नंबर घटता हुआ दिख रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा कंपनी ने जनरेट किया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जैसे कि 221 करोड़ से लेके 529 करोड़ तक। बाकी अभी रिजल्ट्स आए नहीं है, रिजल्ट आने के बाद देखते हैं कंपनी कैसा परफॉर्म करती है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा जो है वो यहाँ ऐसे टीटीएम में आपको डिप देखने को मिल रहा है। साथ ही अब बात करें अगर क्वार्टर क्वार्टरली बेसिस पे, जिसमें कि मार्च 21 के रिजल्ट्स इंक्लूडेड नहीं है, दिसंबर 20 और हम मार्च 20 से लेके दिसंबर 20 तक की ही बात करने वाले हैं। सेल्स की बात करें तो सेल्स के जो नंबर रहे हैं मार्च 20 में वो 587 करोड़ के आसपास का रहा है। उसके बाद आपको नंबर्स में जो है वो डिप देखने को मिल रहे हैं, because reason ये रहे हैं क्योंकि बीच में जो कोविड का टाइम था उस टाइम पे ट्रेनें सारी रुक गई थी, सारी रद्द कर दी गई थी और इस चक्कर में इनके बिजनेस को जैसे कि एविएशन सेक्टर को भी काफ़ी आप देख सकते हैं नुकसान पहुंचा था, वैसे ही इन सारी जो कंपनीज थे जो भी ट्रैवल एंड टूरिज्म वाली जो भी चीज़ें थी वो सारी ही रुक गई थी। तो यही रीज़न रहा है कि यहाँ पे आपको जो नंबर्स हैं सेल्स में वो आपको डिप देखने को मिल रहा है। बाकी दिसंबर ट्वेंटी की बात करें आपको फिर थोड़ा तो बढ़ता हुआ यहाँ पे दिखा है। बाकी अब जो रिजल्ट आएगा वो हम देखेंगे कि कैसा आने वाला है, वो हम अपने जब भी ये रिजल्ट आउट होता है, जब भी पब्लिश होगा, हम अपने चैनल पे आपको उसका जो भी एनालिसिस वो करके बताएंगे। बात करें अगर नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट आप वही देख सकते हैं 151 करोड़ के बाद आपको यहाँ पे नंबर्स जो है नेगेटिव में दिख रहे हैं। अगेन आपको सितंबर 20 में भी डाउन दिख रहे हैं नंबर्स, बट दिसंबर 20 में आपको वापस से ये बढ़ते हुए दिखे हैं। तो सेम रीज़न यही रहा था कि ड्यू टू कोविड सारी चीज़ें जो रद्द हुई थी, यही रीज़न निकल के आ रहा है यहाँ पे भी। अब बात करते हैं इसके जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है उसके ऊपर।
अब यहाँ पे अगर हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर बात करते हैं तो जून 20 से लेके मार्च 21 तक के नंबर्स आपके सामने हैं। प्रमोटर्स की सबसे पहले बात करें होल्डिंग के ऊपर तो आप देख सकते हैं इन दो क्वार्टर में तो आपको कंसिस्टेंसी देखने को मिली है, बट उसके बाद ऑलमोस्ट आपको 20 परसेंट की गिरावट भी नजर आ रही है इन दो क्वार्टर्स में, और यहाँ पे भी इन्होंने उसके बाद कंसिस्टेंसी मेंटेन किया है। तो प्रमोटर्स ने कुल मिला के अपने जो होल्डिंग्स रहे हैं उसको कट शॉर्ट किया है। एफआईआई की बात करें तो एफआईआई के होल्डिंग्स आपको बेशक बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, वो भी अच्छे तरीके से, क्योंकि जून 20 और सितंबर 20 में आप देखेंगे तो बहुत ही माइनर नंबर्स थे, बट दिसंबर और मार्च 21 में आप देख रहे हैं तो नंबर्स आपको जो भी है वो बढ़े हुए देख रहे दिख रहे हैं। बेशक मार्च 21 में आपको थोड़ा सा माइनर डिप दिख रहा है, बट इन दोनों के मुकाबले तो बढ़े हुए हैं अच्छे खासे नंबर्स। डीआईआई के होल्डिंग्स की बात करें तो डीआईआई के होल्डिंग्स आप देख सकते हैं कितने बेहतरीन तरीके से आपको यहाँ पे यहाँ से स्टार्ट हुआ है बढ़ना और काफ़ी अच्छे तरीके से बढ़ता ही गया है। पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो पब्लिक भी अपना जो भी इंटरेस्ट रहा है वो आपको दिखाते हुए नजर आए, बस जो भी है वो फ्लक्चुएशंस थोड़े रहे हैं इनके होल्डिंग्स में। जैसे कि यहाँ से आप देखेंगे इस क्वार्टर में थोड़ा सा इन्होंने कट शॉर्ट किया था, बट अच्छे खासे नंबर्स में यहाँ पे इन्होंने बढ़ाया है, बट उसके बाद ऑलमोस्ट टू परसेंट के आसपास इन्होंने फिर से कट शॉर्ट किया है इस मार्च 21 के दौरान। अब अगर प्लेज की बात करते हैं तो यहाँ पे किसी तरह का कोई प्लेज नज़र नहीं आ रहा है थ्रू आउट द क्वार्टर. बात कर लेते हैं म्यूचुअल फंड्स की कि कौन से म्यूचुअल फंड्स इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Baroda multi cap fund direct growth 2.60 की यहाँ पे इनकी इन्वेस्टमेंट रही है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल्स भी है, Kotak pioneer fund direct growth growth है, टाटा इक्विटी पीई फंड है, PGIM India mid cap and Sundaram service fund direct growth. बाकी आपको जो परसेंटेज है यहाँ पे आप रीड आउट कर सकते हैं। तो देख देख रहे हैं आप यहाँ पे जो छः म्यूचुअल फंड्स हैं वो भी अच्छे खासे म्यूचुअल फंड्स हैं, बेहतरीन म्यूचुअल फंड्स हैं और वो भी इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करते हुए दिख रहे हैं आज के डेट में। फाइनली अब बात करेंगे हम लोग इसके चार्ट के ऊपर। वन वीक के टाइम फ्रेम में हम लोग बात करेंगे जहां हर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करता हुआ आपको नजर आएगा। सबसे पहले अगर हम लोग ये देखें कि जब ये कंपनी लिस्ट हुई थी तो ये कौन से प्राइस बैंड पे लिस्ट होने वाली थी, तो उस टाइम पे इसका जो प्राइस बैंड तय किया गया था वो था 315 टू 320 रुपीज़ का। बट आप देख सकते हैं जो लिस्टिंग यहाँ पे हुई है वो काफ़ी प्रीमियम पे हुई होती हुई आपको नज़र आ रही है, जो कि 103% अप या आप कह सकते हैं 103% प्रीमियम पे इसकी लिस्टिंग हुई थी। और जब क्लोजिंग हुई है लास्ट इसका जो भी हाई था वो 797 का हुआ था और प्राइस था उस टाइम पे 652 पे इसकी ओपनिंग हुई थी। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा इसमें जो प्राइस बैंड से काफ़ी ऊपर प्रीमियम पे आपको ये शेयर उस टाइम पे लिस्ट होता हुआ नजर आया था। उसके बाद की बात करें काफ़ी शॉर्ट टाइम में ही आप देखेंगे कि यहाँ से जो नवंबर से लेके जो ये टाइम है, जो अक्टूबर नवंबर के बीच का जब भी इसकी लिस्टिंग में उस टाइम से लेके आप देख सकते हैं यहाँ जो प्राइस है वो आपको का नज़र आ रहा है। तो ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि ये शेयर अगर 652 पे इसकी लिस्टिंग स्टार्ट हुई थी तो आपको ये शेयर ऑलमोस्ट डबल जितना आपको फ़ायदा बना के इतने ही कम टाइम में इसने दिया था। शेयर अच्छा चल रहा था, जो भी इसकी लिस्टिंग गेन के बाद भी अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे रही थी ये शेयर। बट उसके बाद की अगर बात करें, जब आया था एक डिप, वो भी कोविड का, तो यहाँ पे आपको अगेन जिस प्राइस पे इसने हाई टच किया था ऑलमोस्ट उस प्राइस पे आपको ये शेयर आता हुआ दिखा था 782 के प्राइस पे। अब जिसने भी, जिसको भी लिस्टिंग के टाइम पे लिस्टिंग ये नहीं मिली होगी या फिर जिन्होंने भी आईपीओ में अप्लाई किया होगा उनको नहीं मिलने के बाद भी अगर यहाँ पे अगर लोगों ने इन्वेस्ट किया है तो उनको जो प्रॉफिट बना होगा वो इससे बेहतर प्रॉफिट बना होगा, क्योंकि उसके बाद जो बुल रन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो है 2070 के लगभग। तो आप देख सकते हैं यहाँ से काफ़ी बेहतरीन इसमें एक बुल रन आता हुआ आपको दिखा है, बट बीच में फिर से आपको जो है एक प्रॉफिट बुकिंग के साथ ही 1548 पे ट्रेड करता हुआ नजर आया। एंड उसके बाद जो बुल रन इसमें आपको दिखा है वो 2190, that means हर बार ये आप अपने जो भी प्रीवियस हाई से ऊपर ही जाता हुआ आपको दिखा है। और अभी के टाइम पे ये शेयर जो है वीकली चार्ट की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी ओवर वैल्यूड या आप कह सकते हैं कि ओवर प्राइस्ड आपको दिख रहा है और ये बुलिश कैटेगरी में जा चुका है ये शेयर। अब हमें वेट करना है कि इसमें कब थोड़ा सा एक प्रॉफिट बुकिंग के जैसी चीज़ें होती है और फिर हम वहाँ पे अपने लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। बाकी अगर बात करें इन दो हफ्तों की तो आपको ये शेयर थोड़ा सा नीचे दिख रहा है अपने प्रीवियस हाई के जितना, that means current price is 2078। तो आप देख सकते हैं अभी इसमें थोड़ी सी प्राइस बुकिंग आपको होती हुई दिख रही है, बट उसके बावजूद भी ये अपने जो रेड लाइन है that means 20 week EMA है उसके काफ़ी ऊपर ही आपको अभी के टाइम में नज़र आ रहा है। बाकी यहाँ पे कोशिश इसने की थी कि ये अपने जो रेड लाइन है that means 20 week EMA उसको ब्रेक करके नीचे आने का, बट ये शेयर आपको उसके बाद भी एक बुल रन के साथ और ऊपर जाता हुआ आपको दिखा था। अब इसी चीज़ को हम लोग डिस्कस करते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे, जहाँ पे हमें जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा बेहतरीन तरीके से समझ आएगी। अब जैसा कि हमने बात किया पिछले स्लाइड में कि 2070 का इसका हाई था यहाँ से, उसके बाद इसने वापस से एक हाई टच किया है और लो की बात करें तो 1548, बट आपको कुछ दिनों से जो है इसमें एक प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। उसके बाद भी ये अभी शेयर जो है वो 2078 के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है और अभी भी अपने ये सारे ही ईएमए के ऊपर है, डे ईएमए के ऊपर है। सिर्फ यहाँ पे आपको ये अपने 20, 50 एंड 100 डे ईएमए के नीचे आता हुआ दिखा था, बट 200 को इसने टच नहीं किया था। तो अब हमें यहाँ से अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है कि ये कहाँ से हमें एक अपॉर्चुनिटी मिले और हम यहाँ से अपना जो भी है वो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सके। तो अब अगर बात करते हैं जब ये शेयर यहाँ से आपको एक गैप अप आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, बट यहाँ भी इसने ये जो आपको ग्रीन लाइन नज़र आ रहा होगा, जो ग्रीन बार है, वो यहाँ से भी ऊपर जाने की कोशिश में था, बट इसको पूरे तरीके से इसने ब्रेक नहीं किया है। ये निकल के आ रहा है आपका 2100 के आसपास का। तो अगर 2100 के ऊपर इसमें क्लोजिंग आपको देखने को मिले आने वाले टाइम में, तो आप 2190 के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये शेयर वहां तक आपको जाता हुआ दिखेगा, जो कि इसका प्रीवियस हाई है। उसके बाद की बात करें तो ये आपको 2350 भी जाता हुआ दिखेगा, अदरवाइज 2450 के लिए भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट हाँ, आपने देखा कि कितने छोटे टाइम फ्रेम में भी इसने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना के दिया अपने शेयर होल्डर्स को। तो उसी हिसाब से अपना जो भी टाइम फ्रेम है वो अपने एनालिसिस के हिसाब से एंड अपने रिसर्च के हिसाब से आप बना सकते हैं। और बाकी ये सारे जो टारगेट्स हैं वो आने वाले दिनों में आपको दिख सकते हैं अगर इसने 2100 के ऊपर एक बार क्लोजिंग दी, जो कि ये निकल के आ रहा है 2100, जहाँ पे एक बार इसने यहाँ पे ट्राई किया था और एक बार यहाँ पे ट्राई किया है ऊपर जाने का। अब बात करते हैं कि अगर ये शेयर आपको आने वाले टाइम में जो अपने करंट प्राइस है 2078 उससे नीचे की तरफ क्लोजिंग देता है, तो फिर आपको कहाँ कहाँ तक आता हुआ ये शेयर दिख सकता है और कहाँ पे ये आपको सपोर्ट लेता हुआ दिखेगा। अब अगर बात करें कि ये शेयर अगर आपको आने वाले दिनों में 2000 के नीचे क्लोजिंग देता हुआ दिखेगा, क्योंकि इसका 2000 अभी करेंटली इसका एक सपोर्ट निकल के आ रहा है जो कि इस लाइन पे निकल के आ रहा है, तो यहाँ से अगर ये नीचे की तरफ आता हुआ दिखता है तो आपको आने वाले दिनों में ये जो लाइन है that means यहाँ पे भी इसने सपोर्ट लेने की कोशिश की थी और यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे कि यहाँ से सपोर्ट लेने की इसने कोशिश की है, तो आपको आने वाले टाइम में 1893 के आसपास भी आता हुआ ये शेयर दिख सकता है, यहाँ पे आपको सपोर्ट लेता हुआ दिख सकता है। अदरवाइज उसके नीचे की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो नीचे का और जो सेकेंड आपको सपोर्ट जो निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 1723, तो आप उसके लिए भी जो है वो आप ध्यान में रख सकते हैं ये सारे नंबर्स, और उसी के हिसाब से जो है आप अपने इन्वेस्टमेंट के लिए रेडी रह सकते हैं। तो 1723। अदरवाइज बात करें तो जो 1550 का है या फिर 1548 कह लें आप, ये वाला इस लेवल पे, तो यहाँ इस सपोर्ट पे यहाँ पे भी आपको आता हुआ दिख सकता है ये शेयर। तो जितना आपको नीचे मिल जाए उतनी अच्छी बात है, क्योंकि आपके लिए ही बेनिफिट होगा कि ये शेयर आपको जितने नीचे के प्राइस पे मिलेगा उतना ही आगे के आने वाले टाइम में अच्छा खासा एक रिवॉर्ड आपको बना के देगा। तो उसी तरीके से आपको नज़र बनाए रखना है। बाकी अगर बीच में हमें कुछ मूवमेंट दिखते हैं नीचे आने वाला अगर होता ही है शेयर या कुछ ऐसी एनालिसिस हम करके फिर लेके आएंगे आपके लिए बहुत ही जल्द। अगर हमें कुछ ऐसे मूवमेंट्स दिखते हैं जहाँ पे हमें लगता है कि नहीं अभी जो बाइंग का टाइम बहुत अच्छा है बट अभी तुरंत यहाँ पे हमें बाइंग इनिशिएट नहीं करनी है, थोड़ा सा हम चाहें तो इसमें वेट कर सकते हैं क्योंकि अभी ये ऑब्वियसली ओवर वैल्यूड प्राइस पे चल रहा है। बाकी अगर बात करते हैं हम लोग इसके बेसिस पे, एमएसीडी के बेसिस पे भी, तो हमें लगता है कि ये नीचे की तरफ और अभी आता हुआ आपको दिख सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आरएसआई भी आपको 61 के आसपास दिख रहा है। अगर और कूल डाउन होता है, नीचे आता है, तो आपके लिए ही बेनिफिट है और आप अपने जो रिस्क है उसको कम करके रिवॉर्ड को आप बढ़ा सकते हैं। तो बाकी अपनी एनालिसिस भी साथ में करें और अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है उनसे भी कनेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें जब भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं उसके पहले। बाकी आज के वीडियो में हमने दोनों की, दोनों तरफ की चीज़ें की, चीज़ों की बात की है, जैसे कि तीनों लेवल की हमने बात की, तीन सपोर्ट के बारे में बात की है, तो सारे नंबर्स जो हैं वो आप ध्यान में रख सकते हैं और आने वाले टाइम में उसी तरीके से आप धीरे-धीरे करके चाहे तो आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं जो भी अपने आपके पास कैपिटल्स हैं। तो चलिए हम आज के वीडियो में काफ़ी कुछ डिस्कस कर चुके हैं, मिलेंगे हम जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे वीडियो को शेयर एंड लाइक ज़रूर कर लें। बाकी चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए फिर मिलेंगे हम जल्द ही, तब तक के लिए thank you and take care.